नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है परिक्षिता अकैडमी और आज हम फटाफट सीरीज में बात करने वाले हैं केंदरी सूचना आयोग, सेंटरल इन्फोरमेशन कमीशन और मध्यप्रदेश राज्य सूचना आयोग के बारे की कोशिश करेंगे क्योंकि MPPC का प्री का जो एक्जाम है वो बिलकुल नजदीक है, तो बीना टाइम वेस करें हम फटाफट मुख्य बिंदो की चर्चा करते हैं और इसका हम एक और डिप्लिकेट वीडियो भी लेकर आएंगे जिसमें ज्यादा विस्तार से हम समझाएंग अर्थात उसमें जो है theoretical पार्ट जादा रहेगा लेकिन यहां पर हम एकदम to fact बात करने वाले हैं चलिए तो आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे कहना चाहेंगे कि दोस्तों हमारा जो होसला है वो तभी बढ़ेगा और बढ़ेगा जब आ अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक और शेर जरूर करें तो चलिए बात करते हैं केंद्री सूचना आयोग के बारे में इसके पहले इसका पस्टी करण ले लेते कि एक्च्वल में होता क्या है तो केंद्री सरकार, राज्य सरकार, पंचाईती तथा एसे गे सरकारी संगठन जिसका संचालन, नियंत्रन और वित्ती सहयोग, राज्य तथा केंद्री सरकार दोरा किया जाता है उनसे हम विभिन प्रकार की सूचनाएं मांग सकते हैं, लिखीत रूप में मांग सकते हैं, अगर इलेक्रोनिक है तो हम उसको डिस्क पैंड दर्शिता आती है, आप सभी RTI हमें से शॉट में बोलते हैं, राइट तो इन्फोरमेशन, वो इसी के अंत्रगत जो है काम करता है, तो आचलिए विस्तार से इसको समझते हैं, गठन की बात करते हैं, जो की काफी इंपॉर्टेंट है, आपको तो ये डेट याद रखनी है तो इसका जो गठने सुचना का अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 12 के तहट किया गया था, और कब किया गया था, तो 12 अक्टुमबर 2005 को किया गया था, शाष्की राजपत्र अधिसुचना के माध्यम से इसलिए ही ये जो है सावेदिक निकाय है, और ये जो है सावेदिक या व बात करें तो एक अध्यक्ष और कुछ सूचना आयुक्त होते हैं जनरली संख्या दस निर्धारी थे दस से जादा नहीं होने चाहिए लेकिन वर्तमान में जो एस सदस्य संख्या कितनी है छे है अर्थाल साथ सदसी जो है सूचना आयोग है जिसमें एक मुख्य सूचना चलिए आगे बढ़ते हैं नियुक्ति की बात करते हैं तो इसकी जो नियुक्ति है राष्टपती की द्वरा की जाती है लेकिन ओन दे रिक्मंडेशन ओफ अ कमेटी जिसमें तीन मेंबर होते हैं कौन-कौन होता है काफी इंपोर्टनेंट है मान के चलिए कुशन यहां से आ सकते हैं प्रधान मंत्री लौक सबा में विपक्ष का नेता और एक केबिनेट मंत्री जिसे की प्रधान मंत्री ही अपॉइंट करता है जब यह तीन लोग जो है सिफारिश किसी भी व्यक्ति की कर देते हैं तो राष्टपती उसे जो है जो सूचना आयुक्ति के रूप म इसका कारेकाल रहता है यहां पर कंफ्यूज मत होना क्योंकि पहले इसका कारेकाल जो था पांच वर्ष यह 65 साल था लेकिन 2019 में इसमें संशोधन किया गया और इसका कारेकाल जो है तीन साल किया गया तो फाइनली हम बात करें तो तीन साल है 65 साल की उम्रत तक पद विमुक प्रत्म अध्यक्ष की बात करें तो वो थे वजाहत हभी बुलाहा जो है इसके प्रत्म अध्यक्ष थे अगर इनको खुद मन कर रहा है कि नहीं हमें पत्याग देना चाहिए अपनी इच्छा हो रही है ना कोई परसनल या नीजी कोई विक्तिकत कारण है तो राष्ट्रपती को अपने हस्ताक्षर सहीत एक लेख लिखकर जो है अपना पत्या कर सकते है जो नॉर्मली हर फिल्ड में होता है चलिए योगिता की बात कर लेते हमने जिस प्रकार पड़ा कि मुख्य सुषनायुकत और अन्य सुषनायुकत होते हैं तो इनकी योगिता क्या होती है तो योगिता की हम बात करें तो विधी विज्ञान एवं तकनिकी सामाजिक सेवा प्रबंदन पत्रकारिता जन संचार पारुद्यम न करते हों तो ये इनकी मुख्य रूप से जो है इसकी योगिता है वेतन और भत्ते की बात करें तो इसके वेतन और भत्ते जो होते हैं निर्वाचन आयुक्त के समान होते हैं और निर्वाचन आयुक्त के वेतन भत्ते क्या है हमने जब इसके अंदर पढ़ाता तो हमने यह पढ़ा था है सुप्रीम कोड की नियाइधिश के समान है तो यह दोनों उसके लगबग पैरलर आ गए लेकिन हमारा जो कुष्ण है वो इस आंसर जो है यह पुट करेगा कि निर्वाचन आयुकत के समान होते हैं अर्थाथ जो मुख्य सूचन आयुकते हैं उसका होती है ठीक है तो यह हमें ध्यान रखना है पहली महिला सुचन आयुकत की बात करें तो काफी इंपॉर्टेंट है तो दीपक संदू जो है पहली महिला सुचन आयुकते रही है दूसरी महिला जो है सुचमा सिंग रही है अधिनियम की क्रियानवन के संबंद में जो आयोग कि अपना वाशिक प्रतवेधन केंदर सरकार को प्रस्तूत करता है अभी तक जनरली हमने यह देखा है कि जो समेधानिक आयोग है वो अपनी रिपोर्ट किसे पेश करते हैं तो वो अपनी रिपोर्ट राष्ट्पति को देते हैं लेकिन सुचना आयोग में हम देख रहे हैं कि अपनी वाशिक रिपोर्ट केंदर सरकार को प्रस्तूत करते हैं आपको याद रखना है कि HD सोरी समीती का जो संबंद है वो RTI से संबंदी थे राइट टू इंफोमेशन से कोई सोरी समीती गठित की गई होगी अब सुचना के अधिकार का हम थोड़ा सा हिस्ट्री देखें तो सुचना के अधिकार की जो मांगे सुरुपत हम राजस्तान से प्रारंब हुई थी और 90 के दशक में मजदूर किसान शक्ती संगठन ने जिसकी मुख्य व्यक्तित्व थे अरुना राई के अगवाई में ब्रष्टाचर के भंडा फोड के लिए जन सुनवाई कारीक्रम के रूप में ये कारवाई हुई थी और सुचना का अधिकार अजस्त हमने पड़ा 2005 से लागू हुआ है ये आयोग जो है 2005 से बना है तो इस आयोग से पहले ही कहीं राज्यों में जो है ये वाला अधिनियम पारित करा चुके थे कि कोई भी व्यक्ति अगर हमें साशन में पारदिशिता के उद्देश इसे कोई सुचना मांगता है तो उसे दी जाती थी तो हम आगे इसके बारे में और चर्चा करेंगे भारती संसद ने दिसंबर 2002 में सुचना की सोतंतरता अधिनियम पारित किया जनवरी 2003 में राश्ट्रपती की मंजुरी मिली लेकिन इसे लागू नहीं किया गया अर्था 2005 से पहले भी जो है कोशिशे की गई थी सुचना आयो की तो ये काफी important factor है क्योंकि हो सकता एक्जाम में पूछा जाए कि जो 2005 में सुचना का अधिकार अधिनियम पारित हुआ उसने किस का स्थान लिया है ठीके तो हाला कि लागू नहीं हुआ था लेकिन इसने 2002 वाले का स्थान लिया तो ये आपको सन याद रखना है मई 2005 में नया सुचना का अधिकार अधिनियम 2005 संसत में पारित किया जिसे 15 जुन 2005 को राष्टपती की स्युकरती मिली और 12 अक्टुम्बर 2005 को यहनियम भारत में लागू हुआ तो ये इतनी फैक्ट हमें याद रखना है काफी important है question बन सकता है कि इसके पहले हाला कि जब ये लागू हुआ तो ये वाला जो है निरस्त हो गया लेकिन इसने इसका अकुल मिला कर बात करे स्थान तो लिया अब हम बात करते हैं सुचना के अधिकार का केंदरी कानून बनने से पहले देश के नो राज्यों में पहले से ही जो है अधिकार मिल चुका था कहां कहां पर तो हम एक बार औरली बता देते हैं क्योंकि हमारा मध्य प्रदेश इसमें शामिल नहीं है तो हम इसकी ज़्यादा बात नहीं करते हैं तमिलनाडू उन्नीस सु सिंत्यानवे में गोवा में उन्नीस सु सिंत्यानवे में राजिस्थान में सन 2000 में, करनाटक में, 2000 में, दिल्ली में, 2001 में, महरास्टरा में, 2002 में, 2002 में, मध्य प्रदेश में भी था, सौरी माफी चाहेंगे, मध्य प्रदेश में भी था, कब 2003 में और जम्मू कश्मीर में, 2004 में, तो इतनी चीज़ें में याद रखना है, चलिए, 2003 में, लेकिन मध्य प पर्मिशन जो बना है वो दोजार पाच में ही बना है चलिए सुचना की अधिकार की बात करें तो जब भी सुचना मांगी जाती है तो उसका 30 दिन के अंदर सुचना देना आवश्यक होता है पर्टिक्लर इसका एक शुलक होता है ज्यादा बिल्कुल भी नहीं बहुत कम होता है अगर 30 दिन के अंदर सुचना नहीं मिल रही है तो हम भी भाग ध्यक्ष के पास जो है इसकी शिकायत कर सकते हैं और वो भी भी हमारी अगर मान लीजिटे Plus मांगते हैं गलत जानकारी अगर हमें दी जाती है साशन प्त्रहसाशन की ओर से या जानकारी नहीं दी जाती है तो सूचना आयोग के पास जब आप शिकायत करते हो जिसे आपको जमीन से संबंदित अपने डॉक्यूमेंट निकालने है रखवा निकालना है जमीन का आपने सूचना लगाई आपके निकटस्त तहसील में राज्य सुविभाग में अगर उन्हें सूचना नहीं दिया गलत जान करी दी तो आप सूचना आयोग में चाहे तो राज्य सूचना आयोग में या केंद्र सूचना आयोग में कंप्लेंट कर सकते हैं अगर केंद्र की हम बात करें क्योंकि हम केंद्र का पढ़ रहे हैं तो धाई सो रुपे प्रति दिन के हिसाब से जो है जुर्माना लगाया जाता है जो अधिकतम 25,000 रुपे का हो सकता है ठीके और तीन साल का जो है कारावास भी दिया जा सकता है अगर इन्हें कुछ जादा ही सीरियस मैटर लगता है सुचनायोग को तो इतने फैक्ट हमें मु मिशन देता है वही आयोग दे सकता है जिसे नियाईक शक्तिया प्राप्त हो चुकि हमने आगे बता है वैदानिक आयोग है चुकि और इसे नियाईक शक्तिया नहीं है ठीके तो यह जो अर्थ दंड लगा सकता है अर्था आर्थिक दंड लगा सकता है कारावास नहीं कर सक तो हमारी सेंटेंस में हम कर्रेक्शन करना चाहेंगे चलिए अब इसी प्रकार हम बात करते हैं मध्यप्रदेश राज्य सुचना आयोक के बारे में तो इसका जो गठन है राज्य सुचना अधिकार अधिनियम 2005 की धारा 15 के तहट 12 के तहट केंदर कहुता और ये धारा 15 के तह इसका जो हो गया पहले ही हो गया था 22 अगस्त 2005 को इसका जो मुख्या ले भुपाल में है सनचना की बात करते हैं तो मुख्य सुचना युक तो रन्नी सुचना एक्टर से मिलकर बना होता है ये प्राउधाने की 10 से जादान मेंबर जो है नहीं होने चाहिए नियुक्ति की बात करें तो उसकी नियुक्ति जो है राजजिपाल द्वरा की जाती है एक कमीटी के रिक्मेंडेशन के आधार पर जिसमें होते हैं बिलकुल उसी तरह जैसे केंद्रे में होते हैं वहाँ पर पीम था यहाँ पर लोग सभा में विपक्षका नेता होता है यहाँ पर विध समन या अपने सामने समन जारी कर सकता है और जवाँ हजिर होने के लिए बोल सकता है प्रतम राज्य मुख्य सुषन आयुक्ति की बात करें तो वह है टी एन श्रिवास्तव पुनह नियुक्ति जो है नहीं होती है वेतन भत्ते हो सेवा शर्ते केंद्र द्वारा निधारित अगर हम बात करें तो यह राज्य है राज्य मुख्य सुषन आयुक्ति की वेतन और भत्तत अनकी सेवा के अन्य शर्ते राज्य के मुख्य सचीयू के समान होती है तो दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हमने जनरली आपको सारी फैक्ट बताने की कोशिश करी है मात्र 10-11 मिनीट के अंतरगत आप समझ जाएंगे और हमने वर्तमान जो केंद्री सुषन आयुक्त है और जो राज्य सुषन आयुक्त है उसके बारे में नहीं बताया है उसके लिए हम एक वीडियो लेकर आएंगे जिसमें सभी आयोग के जो वर्तमान जो भी अध्यक्षे उसके हमारा प्रयास पसन आया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हमारे वीडियो को जो है आप लाइक करें शेयर करें कमेंड करें थैंक्स पर वाचिंग और हैवा नाइस टे